जी हाँ दोस्तो बले से ही निया ककड़ और रोहन परी तब शादी के बंदन में बंद गए हूँ लेकिन निया ककड़ का एक ऐसे सपना है जो अब शायश शादी के बाद आधूरा रह सकता है क्योंकि दोस्तो बॉलिवूट इंड़स्ट्रिस के अंदर निया ककड़ की भूमिका की और नजर डाला जाये तो बैस्ट सिंगर मानी जाती है डांसर भी काफी अच्छी है लेकिन हर किसी का सपना होता है कि वो एक्टिंग करियर में भी अपना हाथ अजमाए जहां पर किया जाता था या अपने एक्टिंग डेब्यू के बारे में क्या सोचा है तो उन्होंने ये बात कही थी कि जहां तक मैं बाकी सिंगर्स को देखती हूं जिन्हों ने अच्छे गाने गाये थे लेकिन जब उन्होंने एक्टिंग करियर में हाथ आजमाया तो उनको असफलत यानि कि वो सक्सेस्फुल नहीं हो पाए उनका डेब्यू काफी खास नहीं रहा वो सब देखकर नेहा ककड कहीं न कहीं थोड़ा बहुत जादा निराश रहती थी कि कहीं उनका हाल भी तो ऐसा नहीं हो जाएगा क्यूंकि उनके गाने तो लोग पसंद करते हैं लेकिन उनक किसी को पसंद आएगी तो मैं जरूर करना चाहूंगी लेकिन नहा ककड शादी के बाद शायर एक्टिंग कर पाए या ना कर पाए वो तो बात की बात है सिंगर नहा ककड गानों के अलावा अपने लुक और श्टाइल के लिए भी चर्चाओं में रहती है नहा का ड्रेसिं होने के बाद कि वो एक्टिंग में अपना प्रोजेक्ट लाएंगी वो तो आने वाले समय में पता चलेगा क्यूंकि कई बार वो गानों में काफी अच्छा करिके दिखाती है तो ऐसे में फिल्म या फिर किसी टीवी रियाल्टी शो में कोई एक्टिंग के जरिए लोगों आने लाएंगी पक्रिकोट